Diwali के बाद बढ़ते प्रदूषण से दिल्ली बेहाल है और धुंध में रहने को मजबूर है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की फटकार के बाद आखिरकार हरकत में आई दिल्ली सरकार ने तीन दिन तक एमसीडी के करीब 1800 स्कूलों को बंद रखने के निर्देश दिए हैं। तो वहीं बाकी कुछ स्कूल शुक्रवार को भी बंद रहे। हालाँकि बाकी स्कूलों ने सुबह की कक्षाएँ रद्द कर दी हैं और विद्यार्थियों को मास्क पहनने के निर्देश दिए हैं। इसके साथ ही अगर किसी छात्र को सांस संबंधी कोई तकलीफ महसूस हो रही है तो उसे शीघ्र ही चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। बहरहाल प्रदूषण पर लगाम लगाने के लिए दिल्ली सरकार ने सड़कों की वैक्यूम क्लीनिंग और कई सरकारी कारखानों को बंद रखने की बात कही है, लेकिन इन सारी कवायद के लिए सरकार ने 2 हफ्तों का समय मांगा है। इससे पहले एनजीटी ने केजरीवाल सरकार को फटकार लगाई थी और इस स्थिति से निपटने के लिए एक्शन प्लान मांगा था। आपको बता दें कि दीपावली पर हुई आतिशबाजी ने प्रदूषण के 17 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। Diwali की आतिशबाजी से वायु प्रदूषण 10 से 20 गुना बढ़ गया है। दिल्ली एनसीआर में कोहरे की घनी चादर छाई हुई है। हवा में बेंजीन, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का स्तर 2 गुना बढ़ गया है, जिससे हवा की क्वालिटी 40% तक बिगड़ गई है। सांस लेने में लोगों को दिक्कत हो रही है और यही वजह है कि अब सरकार ने MCD स्कूलों को बंद करने का निर्देश दिया है। वैसे आपको यहाँ बता दें कि चीन की राजधानी बीजिंग ने भी बढ़ते प्रदूषण के चलते स्कूलों को बंद करने का फैसला किया था, लेकिन यहाँ सवाल सिर्फ एक ही है, क्या स्कूलों को बंद कर देने से प्रदूषण पर रोक लग पाएगी? देखते रहिए DB Live.